हलो दोस्तों स्वागत है आपका जेस्ज बॉलीवड में आज हम उस शक्स के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनके भजन और संगीत, जीट संगे हम इतने बड़े हुए हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं अनुप जलूटा जी की वो बिग बॉस में शिर्कत करने जा रहे हैं अनुप जलोटा अकेले नहीं और उनकी वाइब भी नहीं आप सुनके चौक जाएंगे वो अपनी गल्फरेंड के साथ बिग बॉस में शामिल हो रहे हैं कलाइस टीविस के सबसे विवादित और पॉपुलर शो बिग बॉस का कल रात नौ बजे आगाज हो गया इसी शो में इस पार आम पबलिक के अलावा कई सितारे भी शिर्कत कर रहे हैं शो में क्रिकेटर श्रिसानत और ससुराल सिमरका की दिपिका भी आई है लेकिन इस शो में जो सबसे विचितर जोड़ी शामिल हुई है वह है भजन गायक अनुप जैलोटा की प्रेमी का जसलीन मथारू अभी तक इन दोनों ने पूरी दुनिया के से अपने इस रिष्टे को छुपाया हुआ था लेकिन शो में शामिल होने से एक के बाद एक यह रास खुलता गया हाला की अनुप जैलोटा का विवादों से कम नाता रहा है लेकिन उन्होंने अपने नीजी जिन्दगी में तीन शादिया की है और फिलाल जैसलीन के साथ रिष्टे का खुलासा होने पर बिक बॉस के पहले ही दिन इन पर सवाल या निशान उठने लगे हैं सल्मान ने भी ली रिष्टे पर चुटकी उन दोनों के घर के अंदर आने जाने से पहले सल्मान और उनके एक्सपर्ट पैनल के लोग उनके इस रिष्टे पर चुटकी लेते हुए भी दिखे अब तक विवादों से दूर रहे गायक अनुप जयलोटा अचानक कल रात सुर्कियों में आ गए है जहां उनके प्रशन सक उनके इस रिष्टे के सामने आने से हैरान है वही उन पर सोशल मेडिया पर काफी मीम्स भी बन रहे हैं सोशल मेडिया पर लोग अनुप जयलोटा को बिग बॉस का दूसरा स्वामी ओम बता रहे हैं जब जसलीन से उनके इस बिरिष्टे के बारे में पूछा गया तो जसलीन ने बताया कि मैं और अनुप चुप चुप कर मिला करते थे लेकिन बिग बॉस में आने के बाद हमें इस समस्य से भी छुटकरा मिल जाएगा जसलीन ने संगीत की दुनिया में आने से पहले अनुप जयलोटा से ही ट्रेनिंग ली थी जसलीन मूल रूप से कोलकता की रहने वाली है अनुप जयलोटा की उम्ड़ 65 साल और अजसलीन की 26 यकीन करना मुश्किल है पर यह फिल्म इंडस्ट्री यहां कुछ भी हो सकता है इसी तरह के मसालेदार खबरे देखने के लिए जुड़े रही हमारे साथ सब्जास बॉलोट पर सब्सक्राइब करे हमारा चैनल धर रही हमारे साथ सब्सक्राइब करना मतलब्च करिक लिए धूलोट प्रना मतलब्च करेंग।